बीपीएड और एमपीएड सीईटी के अंतर्गत न्यू Registration Form Fill करने की प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी है। नया Registration Form किस प्रकार से फिल किया जाता है, इससे संबंधित डेमो वीडियो आज की वीडियो के दौरान मैं आप लोगों के सामने प्रस्तुत करने वाला हूँ। तो नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel Total Physical Education। जो छात्र अभी अभी चैनल पे नए आए उनसे मेरा अनुरोध है चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और हो सकते हो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही साथ दोस्तों, मुझसे सीधा जुड़ने के लिए आप मेरी इंस्टाग्राम की आईडी को भी फॉलो कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंस्टाग्राम की लिंक वहाँ पे दी गई है, वहाँ पे आप क्लिक करके मुझसे सीधा जुड़ सकते हैं। सीईटी सेल की ऑफिशियल वेबसाइट को आपको सर्च करना है, कैप पोर्टल पे आपको आना है 2022-23 इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आएगा। यहाँ पे बीपीएड के ऑप्शन को आपको क्लिक करना है। इसके बाद एक न्यू इंटरफेस आपके सामने आएगा, न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन और लॉगिन। आपको न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। उसके बाद have you appeared for M H B P Ed C T two thousand twenty two, yes करना है वहाँ पे। उसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और रोल नंबर यहाँ पे डालना है जो कि आपके हॉल टिकट पे है। ये इनिशियल जानकारी आपको यहाँ पे भरना है, क्योंकि आपको ये जानकारी भर फिल करने के बाद एक नया लॉगिन आईडी और पासवर्ड आपको यहाँ पे जनरेट करना पड़ेगा। देखिए आप यहाँ पे मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी, आपको जो मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर करेंगे वहाँ पे आपका नया लॉगिन आईडी आएगा। ये नया लॉगिन आईडी यहाँ पे मिला है। ये नया लॉगिन आईडी आपको यहाँ पे इनपुट करके और नया पासवर्ड यहाँ पे इनपुट इनपुट करना है। इसके बाद आपका Registration Form ओपन होने वाला है। अब देखिए यहाँ पे लेफ्ट साइड में जो डैशबोर्ड दिख रहा है, ये पूरी की पूरी प्रोसेस आपको यहाँ पे कंप्लीट करनी है। तो प्रोसीड पे क्लिक करेंगे, फिल Application Form, ये देखिए लेफ्ट साइड पे आपका डैशबोर्ड है, ये पूरी प्रोसेस आपको यहाँ पे करनी है। प्रोसीड पे क्लिक करना है। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आने वाला है। ये पूरी जानकारी आपको यहाँ पे भरना है। Annual income, date of birth, mother name, father name, mobile number, email ID, ये सब चीज़ें यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको इनपुट करना है। इसके बाद ये नया पेज आएगा, कंट्री, एड्रेस आपको फिल करना है, स्टेट फिल करना है, डिस्ट्रिक्ट, पिन कोड नंबर, सारी चीज़ें यहाँ पे डालेंगे। इसके बाद दोस्तों हैव यू पास्ड, अब देखिए यहाँ पे ग्रेजुएशन और बीपी, आपका आवेदन किस बेस पे है। अगर बीपी बेस पे है तो बीपी करना है, अगर ग्रेजुएशन बेस पे है तो ग्रेजुएशन बेस पे आपको क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पे महाराष्ट्र स्टेट के कैंडिडेट अगर आप हैं तो आपको एस करना है, अगर महाराष्ट्र स्टेट के कैंडिडेट नहीं है तो आपको नो करना है। यहाँ पे जो अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, तो आप जो महाराष्ट्र स्टेट के कैंडिडेट है उनके लिए मैंने एक बार यहाँ पे एस किया। अब देखिए ये सारी जानकारी यहाँ पे महाराष्ट्र स्टेट के कैंडिडेट को फिल करना है, लेकिन हम जिसका फॉर्म फिल कर रहे हैं ये भाई साहब महाराष्ट्र स्टेट के कैंडिडेट नहीं है, वो अदर स्टेट के कैंडिडेट है, इसलिए हम यहाँ पे नो करेंगे। नो करने के बाद यहाँ पे फिर से कर्नाटका महाराष्ट्र बॉर्डर पे अगर आप रहने वाले हैं तो यहाँ पे यस करना है, अदरवाइज़ आपको नो करना है। यहाँ पे हम नो करेंगे।
नो करने के बाद नेक्स्ट फिर से आपको यहाँ पे जम्मू और कश्मीर के आप रहवासी है, लद्दाख के नहीं है, डोमासाइल है आपके पास, कहाँ का है डोमासाइल, तो आपको स्टेट आपको सिलेक्ट करना है। तो ये भाई साहब छत्तीसगढ़ के हैं, छत्तीसगढ़ का हमने डोमासाइल यहाँ पे क्लिक किया। अब देखिए अदर स्टेट के कैंडिडेट के लिए यहाँ पे ओ एम एस आता है, your type of candidature O M S out of Maharashtra state. Save next पे करेंगे। अब देखिए यहाँ पे ऑर्फन यहाँ पे नो करना है। कैटेगरी ओपन से, अदर स्टेट के स्टूडेंट ओपन से आते हैं। कास्ट आपकी जो कास्ट है वो कास्ट यहाँ पे डालेंगे। नया पेज आपके सामने आया, ex service man no, school game. अब देखिए have you participate and games recognise A U A I U. अब ये एस जी एफ आई जो school games, all India university, ये सब यहाँ पे फिल करना ज़रूरी है। यहाँ पे एस करना है, जो बीपी के स्टूडेंट्स नहीं है, जिनका प्लेन ग्रेजुएशन हुआ है, उनको सभी को यहाँ पे एस करना है। स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट का पूरा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे इनपुट करेंगे। यूनिवर्सिटी का सर्टिफिकेट तो यूनिवर्सिटी करेंगे। स्कूल गेम्स का अगर सर्टिफिकेट, स्कूल गेम्स का सर्टिफिकेट यहाँ पे इनपुट करेंगे। पूरी जानकारी सर्टिफिकेट से रिलेटेड पूरी जानकारी यहाँ पे इनपुट करना पड़ता है दोस्तों, क्योंकि ये वेरीफाई होता है बाद में, इसलिए आप डुप्लीकेट काम यहाँ पे नहीं कर सकते। आपका क्या रैंक था, रैंक भी यहाँ पे डालना है। स्पोर्ट्स का नेम डालना है, कौन से खेल से आपने अचीवमेंट लिया, वो स्पोर्ट्स के, स्पोर्ट्स के खेल का नाम यहाँ पे आपको डालना है। अगर आपका ट्वेल्थ में इलेक्टिव सब्जेक्ट Physical Education था तो यस करना है, नहीं था तो नो करना है। अगर आपका टीचिंग एक्सपीरियंस है आपके पास एज ए फिजिकल टीचर या एज ए ट्रेनिंग कोच, तो आपको एस करना है, अदरवाइज़ यहाँ पे नो करना है। तो ये भाई साहब का इलेक्टिव सब्जेक्ट नहीं था Physical Education, कंपलसरी और इलेक्टिव यहाँ पे नो करेंगे। टीचिंग एक्सपीरियंस भी यहाँ पे नहीं है इनको, इसलिए यहाँ पे भी नो करेंगे। सेव एंड नेक्स्ट पे जाएंगे। अब यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन HSC, SSC और आपका ग्रेजुएशन का इन्फॉर्मेशन यहाँ पे इनपुट करना है। तो ये सबसे पहले एसएससी का इन्फॉर्मेशन इनपुट करेंगे, हमने कर दी यहाँ पे, नेक्स्ट करेंगे। एसएससी, एचएससी और ग्रेजुएशन तीनों का इन्फॉर्मेशन डाल दिया। ये होने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको आपका फोटोग्राफ, पासपोर्ट साइज़ फोटोग्राफ और सिग्नेचर आपको यहाँ पे अपलोड करना है। डायमेंशन यहाँ पे फोटोग्राफ का डायमेंशन होता है, सिग्नेचर का डायमेंशन होता है, उतने केबी में ही वो सिग्नेचर आपकी फोटोग्राफ होनी चाहिए, तभी वो वहाँ पे अपलोड होती है। सेव एंड नेक्स्ट पे कर, क्लिक करेंगे। इसके बाद ये नया इंटरफेस आपके सामने आया। यहाँ पे आपको आपके सारे डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे अपलोड करना है। यहाँ पे कितने केबी में चाहिए इसका कोई यहाँ पे रिक्वायरमेंट नहीं है, आप डॉक्यूमेंट्स कैसे भी यहाँ पे अपलोड कर, लेकिन वो पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट होना ज़रूरी है। सबसे पहले यहाँ पे Application Form अपलोड करना है।
सीईटी को स्कोर कार्ड अपलोड करना है, एसएससी का मार्कशीट अपलोड करना है, एचएससी का मार्कशीट अपलोड करना है, स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट भी अपलोड करना है दोस्तों यहाँ पे। इस प्रकार से सारी चीज़ें यहाँ पे अपलोड होती हुई। जिनका स्कोर कार्ड यहाँ पे नहीं मिल रहा है या फिर Application Form नहीं मिल रहा है या फिर आपका हॉल टिकट अगर आपके पास नहीं है तो आप अपलोडिंग की जाएंगी। आप वहाँ पे क्लिक करके आपका हॉल टिकट, आपका स्कोर कार्ड या फिर आपका Application Form, ये सारी चीज़ें यहाँ पे आप प्राप्त कर सकते हैं। फॉर्म फिल करते समय अगर आपको किसी प्रकार की दिक्कतें आती है दोस्तों तो आप मुझे इंस्टाग्राम की आईडी पे फॉलो कीजिए, वहाँ पे आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं, सारे प्रश्नों के उत्तर आपको वहाँ पे दिए जाएंगे। स्क्रीन पर आपके सामने मेरी इंस्टाग्राम की आईडी शो हो रही है और इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इंस्टाग्राम की आईडी की लिंक दी गई है, वहाँ से आप मुझे फॉलो करके मुझसे संपर्क कर सकते हैं। वन बाय वन पूरे डॉक्यूमेंट्स आपको केयरफुली यहाँ पे आपको अपलोड करना पड़ता है दोस्तों। किसी प्रकार की गलती यहाँ पे नहीं होना, होनी चाहिए, क्योंकि ये सभी documents e verify, e scrutiny committee के द्वारा वेरीफाई होता है। एक कमेटी होती है स्क्रूटिनी कमेटी, आपके डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन किया जाता है, तो किसी भी प्रकार का यहाँ पे मिस्टेक नहीं होना चाहिए। अब ये भाई साहब के पास डोमासाइल या बर्थ सर्टिफिकेट न होने के कारण इनका फॉर्म यहाँ पे रोकना पड़ेगा। लगभग इनका फॉर्म 99% यहाँ पे कंप्लीट हो गया है, लेकिन एक डॉक्यूमेंट न होने के कारण ये भाई साहब के फॉर्म को यहाँ पे अधूरा छोड़ना पड़ रहा है। इसलिए दोस्तों सबके पास पूरे डॉक्यूमेंट जब तक अवेलेबल नहीं रहेंगे तब तक आप ये फॉर्म कंप्लीट नहीं कर सकते। अब दोस्तों पूरे डॉक्यूमेंट्स अपलोड होने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। ये भाई साहब के पास बर्थ सर्टिफिकेट ना होने के कारण यहाँ पे उनका फॉर्म रोकना पड़ रहा है। अब यहाँ पे इसके बाद केवल दो ही स्टेप्स बाकी है। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है और Application Form की फ़ीस कंप्लीट करना है, पेड करना है आपको, और उसके बाद पेड होने के बाद Application Form को कंफर्म करना है और आपको प्रिंट निकालना है। बस ये दो स्टेप इसके बाद बाकी रहती है। उम्मीद करता हूँ ये video आपको अच्छा लगा होगा। मिलते हैं अगले video में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।